स्वागत है students आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आपका अमित त्रिपाठी सर और आप देख रहे हैं ई लर्निंग TV। आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूं April 2022 के practical exam से रिलेटेड डाउट सेशन। आप पिछले बहुत टाइम से हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे practical से रिलेटेड कई डाउट पूछ चुके हैं, तो हमने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक कंप्लीट लेक्चर बना दिया जाए। फाइनली हम आपके लिए एक कंप्लीट लेक्चर लेके आ गए हैं, जिसको देखने के बाद आपके practical से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आपको करना क्या है, शुरू से लेकर लास्ट तक इस लेक्चर में बने रहना है, तभी आपको सारी चीजें समझ आएगी। अगर आप बीच में लेक्चर स्किप करोगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। और इससे पहले हमने आपके एक TMA से रिलेटेड भी डाउट सेशन अपलोड कर रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें हमने आपके TMA से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर किए हैं, जैसे आपकी TMA की last date क्या है और इसके अलावा जो भी TMA से रिलेटेड आपके डाउट है सब कुछ हमने उसमें क्लियर कर रखा है। आपको एक बार वो लेक्चर भी देख लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और हमने सभी सब्जेक्ट के TMS भी अपलोड कर रखे हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट देखकर बना सकते हैं। आज के इस लेक्चर में मेनली हम ये चार डाउट क्लियर करने वाले हैं। आज के इस लेक्चर को देखने के बाद आपके ये चारों डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो मैं आपका ज्यादा समय बर्बाद आप नहीं करूंगा, लेक्चर को शुरू करते हैं। सबसे पहली और सबसे ज्यादा जो आप मैसेज करते हो, sir solve practical files link, यानी हमें सॉल्व practical files कहां से मिलेगी, तो मैं आपको बताना चाहूंगा हमारे इसी चैनल पे class 10th और class 12th के सभी सब्जेक्टों की practical file मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। हमने लगभग सभी सब्जेक्टों की अपलोड कर दी है, कुछ एक सब्जेक्ट रह रहे हैं उसका भी हम जल्दी अपलोड कर देंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा हमने class 12th के ज्योग्राफी की practical file भी अपलोड कर रखी है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट देखकर बना सकते हैं। लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, भले ही आप हमारे इस लेक्चर को लाइक ना करें पर अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर दें ताकि सबकी हेल्प हो सके, क्योंकि हमने मार्केट में ऐसे बहुत सारे जने देखे हैं जो TMA और practical file के पैसे लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। एजुकेशन को कभी भी बिजनेस से नहीं जोड़ना चाहिए। हमारे इंस्टीट्यूट का मोटिव है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कम समय में क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाना। आपको करना क्या है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड में इस लेक्चर को शेयर करना है ताकि सबकी हेल्प हो सके। और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर ले, क्योंकि हमारा ये चैनल आपको nios का full study material free of cost provide करवाता है। यहाँ पे आपको free coaching class करवाई जाती है, सभी सब्जेक्टों के आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं, साथ ही आपको free TMA और practical files भी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर लें। दूसरा बेनिफिट होगा फॉर all updates. हमारे चैनल पे आपको nios की सारी अपडेट मिलती है। एग्जाम होने तक कोई भी अपडेट आती है, आपकी एग्जाम की डेट शीट आती है, आपकी एग्जाम कैंसिल होते हैं, कुछ भी होता है, हमारा चैनल सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देगा।
तीसरा बेनिफिट होगा फॉर सीसीपी। सीसीपी क्या होता है? करियर काउंसलिंग प्रोग्राम। हमारा चैनल हर साल रिजल्ट के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम आपके करियर रिलेटेड सारे डाउट क्लियर करते हैं। जैसे आप गवर्नमेंट जॉब के फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, आप एडमिशन फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, सब कुछ हम बताते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया होगा। आगे इसके बाद आप दूसरी चीज मैसेज करते हो practical exam डेट, यानी सर हमारे practical exam कब होंगे? तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसका जवाब है practical exam conducted at March before theory examination. Theory examination जो आपके अप्रैल में होते हैं उससे पहले मार्च में आपके practical exam होंगे। इसकी भी बिल्कुल उसी तरीके से डेट शीट आती है जैसे थ्योरी की डेट शीट आती है, वैसे ही आपके practical exam की भी डेट शीट आती है। जैसी आएगी हमारा चैनल सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देगा। इसके लिए आपको चैनल को subscribe करके रखना पड़ेगा। इसके बाद आप तीसरी चीज मैसेज करते हो सर practical exam कैसे होते हैं, यानी practical वाले दिन क्या-क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा practical वाले दिन सबसे पहले जब आप सेंटर पे पहुंचोगे तो आपकी अटेंडेंस होगी, यानी कौन आया कौन नहीं आया ये देखा जाएगा। उसके बाद practical files आपकी सबमिट होगी, आप जो practical file लेके जाओगे वो वहां पर आपकी जमा हो जाएगी। उसके बाद वाइवा होगा। वाइवा क्या होता है? आपको practical file में से तीन या चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसी को वाइवा कहते हैं। उसके बाद राइट अप practical, आपको आपकी practical file में से एक practical लिखने के लिए दिया जाएगा या कोई एक टॉपिक भी दिया जा सकता है। इस तरीके से आपका practical exam होता है। उम्मीद है आपको ये सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद चौथी चीज जो आप मैसेज करते हो सबसे इंपॉर्टेंट, जिसमें सबसे ज्यादा students को कंफ्यूजन होती है, क्या practical exam देना जरूरी है, इसके नंबर लगते हैं? तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसका जवाब है yes, it is compulsory for all students. जी हाँ, आपको practical exam जरूर देना है। अगर आप practical exam नहीं देते हो तो आपके रिजल्ट में एस वाई सी पी लिखा हुआ आ जाएगा, जिसका मतलब होता है सब्जेक्ट ये to be clear in practical, यानी आप इस सब्जेक्ट के practical में पास नहीं है, आपको practical दोबारा देना होगा। आपको practical में अलग पास होना होता है और थ्योरी में आपको अलग पास होना होता है। उम्मीद है आपको ये बात समझ आ गई होगी। इसलिए आपको practical file बनानी है और practical exam जरूर देना है, नहीं तो आप फेल हो जाओगे, आपको मार्कशीट नहीं मिलेगी। इसी के साथ यहीं पर आपके चारों डाउट क्लियर होते हैं। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या इसके अलावा भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी टीम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करती है, इस बात का प्रूफ आपको कमेंट बॉक्स देख के ही मिल जाएगा। और जाते जाते चैनल पर नए तो चैनल को subscribe भी कर ले। तो चलिए आज के इस लेक्चर को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में।